हे गाइस, UPSTUDY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। शुरू करते हैं आज की क्वेश्चन सीरीज। पहला क्वेश्चन होने वाला है, भगवान श्री राम के पिता का क्या नाम है? A option Dasharath, B option Vibhishan, C option Ravan और डी ऑप्शन कुंभकर्ण। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना है? ए ऑप्शन दशरथ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से राष्ट्रपति चुनाव संबंधित मामले किसके पास भेजा जाएगा? ए ऑप्शन उपराष्ट्रपति, बी ऑप्शन चुनाव आयोग, सी ऑप्शन उच्चतम न्यायालय और डी ऑप्शन संसद। इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? सी ऑप्शन उच्चतम न्यायालय इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कैप्टन कुल के नाम से किसे जाना जाता है? A option Sachin Tendulkar, B option Narendra Modi, C option Adityanath और डी ऑप्शन महेंद्र सिंह धोनी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? D option Mahendra Singh Dhoni, M S Dhoni इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से अनार्थ का विलोम शब्द है? ए ऑप्शन विनाश, बी ऑप्शन आकाश, सी ऑप्शन सनात और डी ऑप्शन कमल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला? सी ऑप्शन सनात इसका राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन पांच जून, बी ऑप्शन चार जनवरी, सी ऑप्शन छब्बीस जनवरी और डी ऑप्शन है चार दिसंबर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? डी ऑप्शन चार दिसंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से क्रिकेट की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? ए ऑप्शन दस, बी ऑप्शन पंद्रह, सी ऑप्शन सात और डी ऑप्शन ग्यारह। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? डी ऑप्शन ग्यारह इसका राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से पृथ्वी की बहन के नाम से जाना जाता है? A option Shani, B option Mangal, C option Shukra और डी ऑप्शन बुध। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? सी ऑप्शन शुक्र इसका राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से हॉकी का जादूगर किस खिलाड़ी को कहा जाता है? A option Rituraj, B option Major Dhyanchand, C option दोनों और डी ऑप्शन कोहली। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? बी ऑप्शन मेजर ध्यानचंद इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से एक फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? ए ऑप्शन नौ, बी ऑप्शन पंद्रह, सी ऑप्शन ग्यारह और डी ऑप्शन अठारह। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? सी ऑप्शन ग्यारह इसका राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
निम्न में से 2024 में ओलंपिक खेल कहां आयोजित होंगे? A option Iraq, B option Iran, C option Mumbai और डी ऑप्शन पेरिस। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? डी ऑप्शन पेरिस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से मणिपुर की राजधानी क्या है? A option Imphal, B option Lucknow, C option Jaipur और डी ऑप्शन त्रिपुरा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? ए ऑप्शन इम्फाल इसका राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से भारत में सबसे बड़ा बस स्टैंड कहां पर है? A option Mumbai, B option Delhi, C option Gujarat और डी ऑप्शन जयपुर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? बी ऑप्शन दिल्ली इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। यहां पे एक साथ हजार बसें खड़ी रह सकती है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से विश्व सबसे ज्यादा आलू कहां पैदा होता है? ए ऑप्शन चीन, बी ऑप्शन रूस, सी ऑप्शन भारत और डी ऑप्शन इटली। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? बी ऑप्शन रूस इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से निम्न में से भारत की राष्ट्रीय मिठाई क्या है? A option laddu, B option barfi, C option petha और डी ऑप्शन जलेबी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? डी ऑप्शन जलेबी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से मनुष्य की एक आंख का कितना वजन होता है? ए ऑप्शन आठ ग्राम, बी ऑप्शन दस ग्राम, सी ऑप्शन चौदह ग्राम और डी ऑप्शन अट्ठारह ग्राम। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ए ऑप्शन आठ ग्राम इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। दोस्तों आज की क्लास में इतने ही क्वेश्चन। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, किसी भी प्रकार से आपके लिए हेल्पफुल रहा हो या इन्फॉर्मेटिव रहा हो, तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को दोस्तों का शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।